आप सभी कक्षा छः के छात्रों का स्वागत है। छात्रों, इस वीडियो में हम आपको कक्षा छः जो आपका विषय भाषा भारती हिंदी है, उसके एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका के अध्याय एक से लेके पाठ एक से लेके पाठ दस तक सभी प्रश्नों के उत्तर आपको बताने वाले हैं। तो छात्रों, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले छात्रों, आप देख सकते हो यहाँ पर आपका पाठ एक है जो कि है विजयी विश्व तिरंगा प्यारा। इसके हम क्वेश्चन आंसर देखेंगे। तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जितने भी आपके मित्र हों उनकी भी हेल्प हो तो उन्हें भी वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो आप देख सकते हो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, इसकी शान न जाने पाए चाहे जान भले ही जाए, पंक्ति किसके संबंध में कही गई है? तो यहाँ पर आपको उत्तर लगाना है ध्वज। अगला प्रश्न है आपका, तिरंगे में स्थित केसरिया रंग किसका प्रतीक है? तो इसमें आपका छात्रों राइट आंसर रहेगा समृद्धि का प्रतीक है। तीसरा प्रश्न है, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा कविता के अनुसार सरसानी शब्द का अर्थ क्या है? तो संचारित होना। क्या लिखना है? संचारित होना। इसके बाद है, भारत माता रेखांकित शब्द युग्म में किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया गया है? तो यहाँ पर फोर्थ में उत्तर आएगा योजक चिन्ह। पांचवा प्रश्न, स्वतंत्रता शब्द का प्रयोग कर एक वाक्य बनाइए। तो उत्तर आएगा प्रत्येक व्यक्ति को स्वतंत्रता प्राणों से प्रिय होती है। इसके बाद आपका छठवां प्रश्न है, सुधा शब्द का पर्यायवाची शब्द लिखकर वाक्य बनाइए। तो आपको लिखना है पर्यायवाची पीयूष कॉमा अमृत, वाक्य लिख देना है सुधा पान से व्यक्ति अमर हो जाता है, ये आपका वाक्य प्रयोग हो जाएगा। अगला प्रश्न है सातवां, इसकी शान न जाने पाए चाहे जान भले ही जाए, पंक्ति का भाव स्पष्ट कीजिए। तो छात्रों आपको उत्तर लिखना है, भारत की शान एवं गौरव के प्रतीक तिरंगे की प्रतिष्ठा में तनिक भी कमी नहीं आना चाहिए, चाहे भले ही हमारे प्राण क्यों ना चले जाएं। आठवां प्रश्न है, ध्वजारोहण के लिए आप कौन-कौन से संसाधनों वस्तुओं की आवश्यकता होगी? तो उत्तर लिखना है तिरंगे, रस्सी, पुष्प व ध्वज दंड की आवश्यकता होती है। नौवां प्रश्न, तिरंगे को देखकर, तो इसमें आपको उत्तर लिखना है तिरंगे को देखकर वीरों के मन में साहस, जोश, शक्ति व देशभक्ति जैसे भाव जागृत होते हैं। दसवें प्रश्न में आपको फर्स्ट पॉइंट डालना है, तिरंगे की लंबाई व चौड़ाई किस माप में होती है। दूसरा पॉइंट डालना है, तिरंगे के प्रत्येक रंग का क्या अर्थ है, तिरंगे के चक्र में कितनी तिलियां होती हैं, तीसरा पॉइंट। इसके बाद दीर्घोत्तरी में आपका जो आपका अगला प्रश्न है ग्यारहवां, इसमें आपको उत्तर लिखना है, इस कविता में कवि ने झंडे को ऊंचा रखने के लिए अपने प्राणों की बाजी लगाने की बात कही है। भारत की आन बान व प्रतिष्ठा में कोई कमी नहीं आनी चाहिए, तिरंगा हमारी राष्ट्रीय भावनाओं का प्रमुख स्रोत है। इसके बाद आपको पंक्तियों का भावार्थ लिखना है, तो आपको भावार्थ में लिखना है भारत के प्यारे वीरों आओ और देश और धर्म की रक्षा के लिए अपने प्राणों की बाजी लगा दो। सभी एक स्वर में कहो कि भारत हमारा प्यारा देश है और विजय भावना का प्रतीक हमारा प्यारा झंडा सदा ऊंचाई पर लहराता रहे। यह आपको उत्तर लिखना है। इसके बाद आपका पार्ट दो है कठिन वचन मत बोल। इसमें आपका फर्स्ट क्वेश्चन है बहुविकल्पीय प्रश्न में अविकारी शब्द है, तो यहाँ पर छात्रों आपको उत्तर लिख देना है ए प्रतिदिन। इसके बाद दूसरा प्रश्न है जीभ कोमल है दांत कठोर है कथन है, तो उत्तर डालना डी कंफ्यूजन का, कंफ्यूसस का। इसके बाद है आपका अगला कटु शब्द का को प्रिय और मधुर कैसे बनाया जा सकता है, तो वाक चातुरी से, वाक चातुरी से। इसके बाद आपका चौथा प्रश्न है, उत्तर लिखना है मीठी वाणी के लिए कोयल तथा कर्कश वाणी के लिए कौवे का उदाहरण दिया जाता है। फिर अब पाठ के आधार पर जिज्ञासु शब्द का अर्थ बताइए, तो जानने की इच्छा रखने वाला। छठवीं में आपको उत्तर लिखना है लोकमान एक बहुत ही बुद्धिमान व्यक्ति है। सातवें में छात्रों आपको उत्तर में फर्स्ट पॉइंट डालनी है यदि जीभ अच्छी है तो सब अच्छा है। दूसरा पॉइंट डालना है यदि जीभ खराब है तो सब खराब है। फिर है वातन हाथी पाइए बातन हाथी पाँव लोकोक्ति का अर्थ लिखिए, तो उत्तर लिखना है यदि आप अच्छी बात करते हैं तो आप किसी को भी अपना बना सकते हैं, कड़वी बात करने पर मार मिलेगी। इसके बाद है नौवा, दिए गए शब्दों को शम, हिंदी समानार्थी शब्द लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो इम्तिहान, इम्तिहान में क्या लिखना है उत्तर, आ, इसमें आपको लिखना है इम्तिहान में परीक्षा, और फिर वाक्य प्रयोग करना है हमें परीक्षा में उत्तीर्ण होना चाहिए। फिर है आपको गुलामी, उसमें रखना है अर्थ दासता, उसमें मार्क्स सिर्फ दासता रहेगा और इसमें गुलामी किसी भी जीव की पसंद नहीं है। होशियार तो समझना समझदार और नमन एक समझदार बच्चा है। फिर आपका दसवां क्वेश्चन है, इसमें उत्तर लिखना है वाणी का उपयोग करने से स्वर्ग प्राप्त होता है, वाश दुरुपयोग करने से नरक प्राप्त होता है। फिर ग्यारहवां प्रश्न है कटु वचन बोलने पर क्या क्या हानियाँ हो सकती हैं, आप अपने शब्दों में लिखिए। उत्तर लिखना है कटु वचन बोलने से लोगों को बुरा लगता है, उनके मन को ठोस पहुँचती है। बारहवें प्रश्न में आपको एक सब पंक्ति मिली है, इसका आपको क्या करना है अपना अर्थ लिखना है। तो उत्तर लिखना है आपको हमें जो भी बात कहनी चाहिए वह साफ सुथरी स्पष्ट और सत्य होना चाहिए, क्योंकि कटु वचन से हमारा काम बिगड़ जाते हैं तथा मीठी वाणी से हमारे बिगड़े काम भी बन जाते हैं, यह आपको लिखना है। पार्ट तीन है छात्रों हार की जीत। फर्स्ट क्वेश्चन में आंसर रहेगा खड़क से, सेकेंड में आपका आंसर रहेगा वायु वेग, थर्ड में आंसर लिखना है प्रख्यात, फोर्थ में आंसर रहेगा हृदय पर सांप लौटना। फिफ्थ आंसर आप देख सकते हो घोड़ा देखने में साफ बहुत सुंदर था, उसकी चाल बहुत अच्छी थी। छठवें उत्तर में लिखना है अपंग, और मेरा एक मित्र दुर्घटना में अपंग हो गया था। सातवां उत्तर लिखना है आपको, आइए वाक्य प्रयोग इस प्रकार से लिखना है आपको, ये उत्तर रहेंगे, है ना। सातवें प्रश्न का उत्तर है आपका यदि बाबा भारती घोड़ा नहीं दिखता देखते तो खड़क सिंह जिद करता और मौके पाकर घोड़ा अवश्य देखता है। फिर आठवां प्रश्न इसमें उत्तर रखना है क्योंकि लोगों को जब इस घटना के बारे में पता चलेगा तो वे किसी असहाय पर विश्वास नहीं करेंगे। फिर है आपका नौवां प्रश्न, इसमें आपको संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया एवं विशेषण शब्द को छांट कर लिखना है। तो इस पहली लाइन में आपको संज्ञा लिखना है, दूसरी लाइन में सर्वनाम, तीसरे में क्रिया, चौथे में विशेषण। तो संज्ञा में आपको लिखना है खेत, घोड़ा, दिल्ली, साइकिल, मतलब किसी भी जगह, किसी भी वस्तु, किसी भी स्थान के नाम क्या आएंगे, संज्ञा। और जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होते हैं वो सर्वनाम, जैसे कि खेत को कह सकते हो वे, उसकी, आपकी, उन्होंने, उसकी, उसकी, तुम्हारी, है ना, हमारी, इस प्रकार से। तो इस सर्वनाम में आ जाएंगे क्रिया, या चिल्लाना, नाचना, बदलना, दौड़ना, भौंकना, इस प्रकार से आपकी आ जाएंगी। विशेषण तो सुंदर, पवित्र, गर्म, <clears throat> तेज, ये उसकी विशेषताएं हैं, ठीक है। तो ये आपके आ जाएंगे अलग अलग जगह पे। दसवें प्रश्न आपको उत्तर लिखना है, बाबा भारती को डर था खड़क सिंह उनकी घोड़े को चुरा ना ले। फिर ग्यारहवां प्रश्न है, बाबा भारती के चरित्र की विशेषताएं लिखिए, तो उत्तर लिखना है, बाबा भारती गांव से बाहर एक मंदिर में रहते थे और भगवान का भजन करते थे। वे घोड़े की देखभाल करते थे, दाना खिलाते थे, प्रसन्न होते हैं। इससे पता चलता है कि वे पशु प्रेमी दयालु थे। बारहवां प्रश्न है आपका, जब कोई गरीबों की सहायता से मुंह न मोड़ेगा, कहानी के अंत में बाबा भारती ने ऐसा क्यों कहा? उत्तर लिखना, बाबा भारती के विचारों से खड़क सिंह का हृदय परिवर्तन हो गया था और वह घोड़े को बाबा भारती के यहाँ वहाँ आया। उसने बुरा काम छोड़ दिया, इसलिए बाबा भारती ने कहा अब कोई गरीबों की सहायता से मुंह नहीं मोड़ेगा। फिर आपका फोर्थ क्वेश्चन है, अपना हिंदुस्तान कहाँ है? फर्स्ट आंसर रहेगा योजक चिन्ह, सेकेंड में चिंतन के विस्तार की, थर्ड में डालना है पूर्व बातचीत पर पत्र तार आदि से हुआ करती थी, फोर्थ में तो डालना है धन कोश से भरे पंक्ति का अर्थ में इंसानों के पास बहुत सारा धन धन तो है परंतु चैन सुकून नहीं है। तो यहाँ पर आपको तो धन लिखा है, यहाँ पर आपको क्या करना है, धन लिखना है, धन, ठीक है, इस प्रकार से। अगला है आपका राजनीति की कूटशाला में जनसेवा का भाव कहाँ है? कविता की अगली एक पंक्ति लिखिए। और तो लिखना है पहले के समय में राजनीति में जनसेवा का भाव हुआ करता था परंतु अब ऐसा नहीं होता, ठीक है। सिक्स क्वेश्चन है आपको कविता में आयोजक चिन्ह वाले कोई चार शब्द ढूंढकर लिखिए। तो सिक्स मतलब लिखना है जन जन बड़ी बड़ी जन्म जन्म। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन्थ क्वेश्चन है राम राज्य से कवि का क्या आशा। तो लिखना है राम जब राम जी भारत पर राज्य किया करते थे और सब कुछ अच्छा था, ठीक है। आठवें मतलब लिखना है टीवी, दूरदर्शन, टेलीफोन, दूरसंचार जरा कुछ ताकत बल। नौवें उत्तर आएगा एक दूसरे को सहयोग करके जोड़ सकते हैं। दसवें में विश्व में हो रही खोजों में महत्वपूर्ण योगदान है, हमारे देश का भी का भी देन है। ग्यारहवें आपका उत्तर आएगा चारों ओर भूमंडलीकरण हो रहा है फिर भी हमारे देश की सांस्कृतिक चिंतन है। इसके बाद बारहवें में तो रखना आपको फर्स्ट पॉइंट देख सकते हो, सेकंड पॉइंट, थर्ड पॉइंट और फोर्थ पॉइंट। तेरहवें प्रश्न में आपको चार पॉइंट लिखनी है तो आपकी फर्स्ट पॉइंट रहेगी, फिर सेकंड पॉइंट, फिर थर्ड पॉइंट, फिर फोर्थ पॉइंट। इसके बाद आपका छात्रों पार्ट पाँच है व्याकरण परिवार। व्याकरण परिवार में आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा वो है पढ़ना लिखना शब्द है, तो उत्तर आएगा क्रिया शब्द। दूसरे में उत्तर आएगा अरे नौ बज आए, नौ बज गए, यानी कि आपका सी वाला राइट रहेगा। फिर आपका तीसरा प्रश्न है कि संज्ञा शब्द के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्द हैं, तो लिखिए, तो सर्वनाम वे, वह, उसकी, उसका। फोर्थ देख सकते हो अकर्मक क्रिया को कोई दो उदाहरण, तो शीला हंसती है, बच्चा रो रहा है। विशेषण किसे कहते हैं, इसमें उत्तर रखना है संज्ञा व सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं, ठीक है। फिर आपका सिक्स उत्तर, सिक्स उत्तर आप देख सकते हो, आपका लिखना है भूत और फिर लिखना है भविष्य, फिर भूतकाल में आपका आ जाएगा। वहाँ पूरा लिखना आपको, डॉट मत लगाना। यहाँ पर जहाँ पर भूत लिखा इसलिए लिख दीजिएगा भूतकाल, ठीक है। यहाँ पर बिंदु रखा है, इसका पूरा फुल फॉर्म रहेगा भूतकाल। अब पूरा लिख देना है भूतकाल, और फिर यहाँ पर लिखना है भविष्य और काल, भविष्य काल, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हो आपका क्या है अल्प विराम व पूर्ण विराम के बारे में, तो ये आपका लिखा हुआ है, आप सेम टू सेम बता लीजिएगा। एट्थ क्वेश्चन है, व्याकरण परिवार के सदस्यों के नाम लिखिए, तो संज्ञानंद, क्रिया देवी, सर्वनाम, विशेषण तथा क्रिया विशेषण। फिर हिंदी भाषा को हिंदी कहना कैसे शुरू हुआ, उत्तर लिखना है फारसी बोलने वाले सिंधु को ही को हिंदू कहते हैं। ओके, फारसी बोलने वाले सिंधु को हिंदू कहते हैं। इस देश की भाषा को उन्होंने हिंदी कहकर पहचान दी। अगला प्रश्न है आपका दसवां, जो कि है निम्नलिखित गद्यांश से विशेषण शब्दों को छांट कर लिखिए, है ना। तो उत्तर लिखना है सुंदर, चौड़ी, हरियाली, बड़े बड़े, नीली, लाल। ग्यारहवां प्रश्न है आपका उचित विराम चिन्हों का प्रयोग करते हुए अपने परिवार के बारे में पांच बातें लिखें, तो ये आपका उत्तर रहेगा, आप देख सकते हो। ओके, ओके। इसके बाद है आपका संस्कृत भाषा को देव भाषा क्यों कहा जाता है, उत्तर रखना है यह देश की प्राचीन भाषा है जिसका व्यवहार ऋषि मुनि सभी करते रहे हैं, इसलिए इसे देव भाषा भी कहा जाता है। पार्ट छः छात्रों, इसके बाद आपका विजयगान। तो विजयगान में आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है बहुविकल्पीय प्रश्न, धरती का तत्सम शब्द है, उत्तर आएगा धारणी। मनुष्य जीवन में सफलता के बाधक हैं अहंकार। इसके बाद है थर्ड प्रश्न, उत्तर आएगा गागर, नागर, लागर, ठीक है। इसके बाद है आपका चौथा प्रश्न, बरस रही पाथाएं पथ में, बधाएं पथ में, पंक्ति में समान वर्ण आवृत्ति वाले शब्दों को छांट कर लिखिए। तो बरस का आ जाएगा बधाएं, पथ का आ जाएगा पंक्ति।
इसके बाद जो प्रश्न है इसमें उत्तर लिखना है, कवि समुद्र को हिमालय से, धरती को आकाश से और चाँद को सूरज से टकराने की बात कह रहा है। तलवार की धार पर चलना मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। अर्थ लिखना है मुश्किल काम करना। और फिर आजकल राजनीति तो तलवार है कि धार पर चलने की समान है, तलवार की धार पर चलने की समान है। यहाँ पर आपको है नहीं लिखना है। ओके, इसके बाद आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर सेवन। यहाँ पर आप देख सकते हो, तो क्वेश्चन नंबर ये आपके सामने आपका सेवन्थ क्वेश्चन का आंसर आप देख सकते हो। फिर एट्थ क्वेश्चन है, कौन सा कार्य तलवारों की धार पर चलना जितना कठिन बताया गया है, तो इसको उत्तर भी आप देख सकते हो। इसके बाद नाइन्थ क्वेश्चन है, ऋषि अगस्त द्वारा किए गए किस कार्य को कविता में बताया गया है, तो इसका उत्तर आप देख सकते हो, है ना। दसवां प्रश्न है, इसमें उत्तर रखना, सूर्य चंद्र अवनी अंबर जल जागेगा पास पुराना ध्रुव से भी ध्रुवतार निश्चय, है ना। तो ये आपका दसवां प्रश्न का उत्तर है। ग्यारहवीं में आपका भावार्थ लिखना है, तो भावार्थ देख सकते हो। कवि कहता है कि हे वीरों, तुम संभल कर चलो, चाहे समुद्र और हिमालय, सूर्य चंद्रमा तथा धरती और आकाश आपस में क्यों न टकरा जाएं, तुम्हें सावधानी से तलवारों की धार पर भी अपने मार्ग में आगे बढ़ते जाना है। इस धरती पर कई पाप किए गए हैं, आकाश की भी घुमड़ कर अंगारे उगलने लग जाए, जिससे गुलामी का जाल जलकर समाप्त हो जाए। तुम सावधानी पूर्वक तलवारों की धार पर चलते चलो। फिर विजय गान कविता का सार अपने शब्दों में लिखिए। उत्तर लिखना है, कवि का आशा है कि श्रेष्ठ वीरों को विजय के मार्ग पर बाधाओं की चुनौतियों को स्वीकार करते हुए आगे बढ़ते जाना चाहिए। मनुष्य जीवन का एक महासंग्राम है, साहसपूर्वक आसानी से आगे बढ़ते जाना चाहिए। सातवां पार्ट है आपका, हम बीमार ही हम बीमार ही क्यों हों। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें उत्तर रखना है संतुलित भोजन, है ना। क्वेश्चन स्वस्थ रहने के लिए क्या ज़रूरी है, तो संतुलित भोजन। फिर भोजन के चार हिस्सों में निम्न लिखित खाद्य पदार्थ नहीं आता, मतलब कौन से चार हिस्सों में कौन सा पदार्थ नहीं आता, है ना, खाद्य पदार्थ में तो घी नहीं आता, आपको राइट उत्तर रहेगा। फिर है जलचर शब्द से क्या समझते हो, मतलब जलचर का अर्थ क्या है, तो उत्तर रखना है जल में रहने वाले जीव जलचर कहलाते हैं। क्रोधी स्वभाव किस तत्व की अधिकता का परिचायक है, तो अग्नि तत्व की अधिकता का परिचायक है। क्रोध भी अग्नि के समान ही होता है, जला देता है व्यक्ति को। फिर पाठ में आकाश तत्व प्राप्ति का मुख्य साधन किसे बताया गया है, तो आकाश तत्व प्राप्ति का मुख्य साधन किसको बताया गया है, उपवास को। मतलब जब उपवास रखोगे तब आपको आकाश तत्व की प्राप्ति होगी। फिर शरीर के बनने में किन तत्वों का समावेश है, उत्तर लिखना है दूध, फल, अंकुरित अन्न, मक्खन, शहद, इन सभी तत्वों का आगे लिखना है समावेश है। ठीक है, क्या लिखना है आगे, समावेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सातवां, दिए गए बिंदुओं पर तीन तीन वाक्य लिखने हैं छात्रों आपको। तो फर्स्ट है संतुलित आहार। यहाँ पर लिखना है हमें संतुलित आहार लेना चाहिए, इस आहार से हमें निरोगी रहते हैं। व्यायाम, तो हमें रोज़ व्यायाम करना चाहिए, इससे हमारा शरीर तंदुरुस्त बना रहता है। क्या आहार में हम आहार में क्या लें जिससे हम स्वस्थ रहें? तो हमें आहार में पाँचों तत्व, यहाँ पर पाँचों लिखा है, ठीक है, पाँच ये चा में ओ की मात्रा है, पाँचों तत्व संतुलित मात्रा में लेना चाहिए। अगला है आपका सूर्य के बिना जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती, क्यों? तो सूर्य हमें लंबी आयु प्रदान करता है, इसलिए बिना सूर्य के जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती। फिर आप वायु तत्व को प्रदूषित होने से कैसे बचाएंगे, कोई तीन उपाय बताइए। उत्तर लिखना है, रासायनिक पदार्थों को का कम उपयोग करें, आसपास गंदगी ना करें, सार्वजनिक वाहनों का उपयोग करें। ग्यारहवां प्रश्न है, प्राचीन युग में मनुष्य के स्वस्थ रहने के क्या कारण थे? उत्तर लिखना है, प्राचीन युग में मनुष्य सभी पांच तत्वों को संतुलित बनाए रखता है, इसलिए यह स्वस्थ है। इन तत्वों के सेवन से मनुष्य का स्वास्थ्य अच्छा बना रहता था। फिर ग्यारहवां प्रश्न आप देख सकते हो, इसका उत्तर आपके सामने है। इसके बारहवें प्रश्न का उत्तर भी आप देख सकते हो। तेरहवां प्रश्न है, जल प्रदूषण से कोई पांच कारण लिख बताइए। तो अपशिष्ट पदार्थों का समावेश, रासायनिक पदार्थों का समावेश, कीटनाशक का प्रयोग, नगरीय स्तर नगरीय मल का समावेश, संरक्षण के लिए जागरूक न होना, यह आपके आंसर रहेंगे।
इसके बाद आपका पार्ट आठ है, संगीत शिरोमणि स्वामी हरिदास। तो पार्ट आठ में आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, संगीत में कितनी कलाएं होती हैं? उत्तर आएगा सोलह। तानसेन के गुरु का क्या नाम था? तो हरिदास नाम था। फिर है मेघ मल्हार किसे कहते हैं? तो मेघ मल्हार एक राग है जो बादलों को आमंत्रित करता है। फिर पाठ के आधार पर बताइए कि तानसेन की गुरु बहन कौन है? तो पाठ के आधार पर तानसेन की गुरु बहन रूपा है। स्वामी हरिदास को संगीत सुनने के लिए अकबर ने क्या उपाय किया? तो उन्होंने तानसेन को गलत गाने के लिए ताकि हरिदास सही गा सके। ओके, फिर सिक्स उत्तर लिखना है, समाज शब्द श्रोताओं के लिए किया है जिन जिन जी उनका गायन सुनने आए थे, जो उनका यहाँ पर जो लिखा है, ठीक है, जहाँ में ओ की लिखी है। इसके बाद छात्रों आपका सातवां प्रश्न है, पाठ के आधार पर बताइए कि दीपक राग के बाद मेघ मल्हार गाना क्यों आवश्यक है? उत्तर लिखना है, दीपक राग, क्योंकि दीपक राग शरीर में गर्मी उत्पन्न करता है और मेघ मल्हार राग प्राणों की रक्षा करता है, इस कारण। फिर स्वामी हरिदास ने कवि अकबर को कैसे पहचान लिया? तो हरिदास ने अकबर को आंखों का इशारा करते हुए देख लिया था। फिर है नौवा, तानसेन ने अपने गुरु को अंतर्यामी क्यों कहा? तो क्योंकि उनके गुरु तानसेन के मन की सभी बातें जान लेते थे। दसवें प्रश्न है, स्वामी हरिदास और तानसेन के गायन में मुख्य अंतर क्या था? उत्तर लिखना है, तानसेन अकबर की खुश करने के लिए गाते थे, हरिदास जी कृष्ण को खुश करने के लिए गाते थे। फिर पाठ के आधार पर तानसेन का परिचय अपने शब्दों में दीजिए। तो तानसेन संगीत के महान ज्ञाता थे। उन्होंने सम्राट की नवरत्नों में भी लक्ष्य बनाया। संगीत सम्राट तानसेन की नगरी ग्वालियर के लिए कहावत प्रसिद्ध है कि यहाँ बच्चे रोते हैं तो सुर में और पत्थर लड़कते हैं तो ताल में। बारहवां प्रश्न, तानसेन पर प्राणों का संकट आ गया था तो यदि रूपा तानसेन की मदद नहीं करती तो तानसेन के राज हट के चलते दीपक राग गाना पड़ता और उस राग की सिद्धि पर तानसेन के शरीर में अग्नि जल उठती और उसकी प्राणों पर संकट आ पड़ता। आपका नौवां प्रश्न है पद और दोहे, पार्ट नौ है पद और दोहे। फर्स्ट आंसर रहेगा रहीम का, सेकेंड आंसर है वर्तमान में, थर्ड आंसर रहेगा आपका राती भाव की, फोर्थ में है बुरा आदमी कौन मिला, तो स्वयं बुरा आदमी मिले कबीरदास जी खुद को। फिर लाज इसके बाद देख सकते हो। फिर है कबीर ने किन दो बातों को अपने सीख में अपने दोहे में दी है, तो भूखे को भोजन दो, दूसरा ईश्वर की भक्ति मन से करो। फिर रहीम में उत्तम व्यक्ति की कुसंगति की बात किस दोहे में कही है, उस दोहे को लिखिए। तो जो रहीम उत्तम व्यक्ति का काली सख्त कुसंग चंदन विष व्याप्त लिपट रहे सुसंग। रहीम के अनुसार सच्चे मित्र की क्या विशेषता है? विपत्ति में साथ देता है, वह सच्चा मित्र है। नाइन्थ प्रश्न देख सकते हो, इसमें उत्तर आपके सामने है। टेंथ है, कबीर ने कोई भी काम कभी भी करने की बात क्यों कही है? क्योंकि दास जी कहते हैं कि पल भर में प्रलय हो जाएगी और आप अपना काम कब करोगे। फिर ग्यारहवां, कबीर एक समाज सुधारक थे, इस पर अपने विचार अपने शब्दों में लिखिए। तो ये है इसका उत्तर। कबीर दास जी महान समाज सुधारक थे। उन्होंने अनोखे सत्य के माध्यम से समाज का मार्गदर्शन तथा कल्याण किया, जिससे मानव को संगति, छल कपट, निंदा, अहंकार आदि को छोड़कर एक सच्चा मानव बना बना जा सकता है। उन्होंने समाज में चल रहे अंधविश्वास व रूढ़ियों पर भी करार करारा प्रहार किया। फिर बारहवां प्रश्न आपको भावार्थ लिखना है, तो ये आपका भावार्थ आप देख सकते हो। मीरा जी कहती हैं कि मेरा तो सब कुछ श्री कृष्ण है, मोर मुकुट धारण करने वाले श्री कृष्ण ही मेरे पति हैं, पिता माता भाई, इनमें मेरा कोई नहीं। मैंने अब श्री कृष्ण को अपना मान लिया है। मैं लोक लाज की परिवार किए बिना संतों के पास बैठती हूँ, अब मेरा कोई नहीं है। इसके बाद आपका दसवां पाठ में आपका जो पहला क्वेश्चन है, समान रूप से पात्रों के अंग होते हैं, तो पाँच सरकारी अथवा प्रार्थना पत्रों में अभिनिवेदन हेतु प्रयोग होता है, तो भवदीय। फिर है तीसरा, औपचारिक पत्रों का उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है? उत्तर रखना है स्कूल कार्यालय में उपयोग किया जाता है। पत्र के समान अंगों के नाम, तो पत्र लेखन का नाम, पता, संबोधन, विषय वस्तु, पत्र, पत्ता, हस्ताक्षर। फिर सकर्मक और अकर्मक क्रिया वाले एक एक वाक्य, सकर्मक मैं तुम्हारे साथ रहता हूँ, अकर्मक मोर नाचता है। मेहमान के घर आने पर हमें पर हमें क्या छिपाने का प्रयास किया? तो आने पर टूटे फूटे और पुराने वस्तुएँ छुपाते हैं। फिर सातवां है, इसमें आपको लिखना है कौन सा पत्र लिखेंगे माता पिता को, तो व्यक्तिगत पत्र, प्रधानाध्यापक को शासकीय पत्र, जिलाधीश को तो शासकीय पत्र, सरपंच को शासकीय पत्र, फिर है मित्र या भाई को तो व्यक्तिगत पत्र, और नगर पालिका अध्यक्ष को तो यहाँ पर भी शासकीय पत्र आएगा। आठवां प्रश्न है, पत्र लेखक का नाम, पता व दिनांक कहाँ लिखते हैं आवेदन पत्र पत्र में आप, तो दाईं ओर, ठीक है। और फिर है आवेदन व हस्ताक्षर, तो अंत में बाईं ओर। इसके बाद है आपका नौवा, आपके घर में आने वाले पत्रों के बारे में कोई तीन वाक्य लिखिए। तो हमारे यहाँ आने वाले पत्र व्यक्तिगत होते हैं जो हमारे सगे संबंधियों के होते हैं। फिर आपके घर में आने वाले पत्रों के बारे में तीन वाक्य हमने देख लिए। घर पर आए मेहमान को आपसे क्या अपेक्षाएं होती हैं, तो स्वागत व अभिवादन की। ग्यारहवां प्रश्न उत्तर आप देख सकते हो। फिर आपका बारहवें प्रश्न आपका आवेदन लिखना है बड़ी बहन को, तो इस प्रकार से आवेदन रहेगा। प्रिय बहन नमस्ते, इस प्रकार से लिखा आप लिख दीजिएगा। नीचे तुम्हारा भाई जो भी है आपका नाम, आप अपना नाम डालिएगा, ठीक है। जो भी आपका नाम हो यहाँ पर आपका नाम आएगा। तो छात्रों ये था कंप्लीट सॉल्यूशन पार्ट एक से पार्ट दस तक का। अभी मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो पे, जिसमें आपको पार्ट ग्यारह से पार्ट बीस तक के सही प्रश्नों के उत्तर बताए जाएंगे। इसके लिए वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जितने भी आपके फ्रेंड हैं उनकी भी आप वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। Thanks for watching. अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, जब तक के लिए धन्यवाद।